जो घटना हुई है ये भी एक सयोग है कि सीमी के अपराधियों को दिना केस चलाए उनको उनके केस वापस ले लिये गए 2011 में भाजपा की सरकार ने 2013 से खंडवा में सीमी के लड़केों ने जेल तोड़कर भार निकले 2014 में मुक्ष सचिप को बद्पदेश को ये जानकारी दे दी गई थी कि यहां से जेल से भाग सकते हैं और 2016 को 31 अक्टूबर को जेल तोड़कर आठ सीमी के लड़के भागे क्या कारण है कि खंडवा में से निकलते हैं तो सीमी के मुसल्मान निकलते हैं जेल तोड़के कोई हिंदू निकलता ये जेल तोड़ते हैं तो मुसल्मान के सिमी लड़के निकालते हैं मुसल्मान धर्म के सिमी के लोगी जेल तोड़ते हैं को हंदू नी निकलता हो जब जेल तूटती है तो इस मुसल्मान ही भागते हैं हंदू नी भागते I am atras to understand why some people are more concerned about terrorists. some people are concerned about SIMI, some people are concerned about the people who have escaped from jail, who always break law, these people are showing more concern towards them rather than showing concern about the safety and security of Indians and India as a nation. This has become a fashion for some people.